सभी दर्शकों का एक वपने से स्वागत है दर्शकों पिछले शित्ति सब्तों से लगातार अशोक बार बश्तोत्रा जी एक दरने पे बैठे हुए हैं जम्मू अमेड को चोक में और काफी लोग इनको समर्थन करने भी आ रहे हैं आई इन से बाद करते हैं सर आपको सिर्फ पिछले दिनों जो लोगसभा का एलेक्शन हुआ उसमें बीजेबी की शीटे जितना उन्होंने अनुमाल लगाया था उससे कम क्यों आई देखिए भाजपा को घमंड हो चुका था कि वह सर्वोपरी हैं और खास करके मोदी जी को ऐसा लगता था कि वह कोई अवता पुरुष हैं जैसा कि उन्होंने इंट्व्यू में जगा कहा भी है और उनको लगता के लगता ये भी था कि भारत की जनता बहुत बड़ी मूर्ख है और इसे कई सदियों तक मूर्ख बनाया जा सकता है जबकि ऐसा है नहीं 2014 में जनता कांगरस के कुछ कामों से हूब चुकी थी और कांगरस की SCST OBC विरोधी पालसियों से लोग परिशान हो चुके थे इसलिए उन्होंने एक विकल्प डूंडा और उनको भाजपा एक विकल्प के तोर पे मिली इसलिए भाजपा को अच्छी सीटें तब मिली 2019 में भी लोगों की एक्सपेक्टेशन बड़ी हाई रही उनको लगा शायद मोदी जी को परियाप समय नहीं मिला या भाजपा को सही टाइम नहीं मिला परियाप ताइम नहीं मिला तो इसलिए उन्होंने एक मोका इनको और दिया और अच्छे 303 सीटें सिर्फ भाजपा की दी बाकी एलाइंस की मिलागे तो 342 से करीब थी तो उनको लगा कि इनको ये सीटें देनी चाहिए मगर दस साल पूरे होते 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 इस कारेकाल में SC, ST, OBC, Muslim, Sikh, Christian सबको ये एसास हो गया कि हमने गलती कर दी हाला कि बहुजनों की कोई अपनी political party दे बड़े पहमाने पर सा में उनको मिला और लोगों ने फटा फट स्वीच ओवर कर दिया बाजपा 303 से सीधे 240 पर आ गई यानि 63 सीट्स उनकी कम हो गई इसमें मैं ये बाद भी मुखेता कहना चाहता हूं कि हाला कि एपसूर्ट में जो मेज़ोरिटी इनकी नहीं आई, सिंपल मेज़ोरिटी इनक अगर election fair होते, अगर bungling नहीं होती, vmg use नहीं होती और दंबल और भाभूबल का परियोग नहीं हुआ होता, free, fair and transparent election होते, election commission भी अगर fair होता, तो मैं दावे से कह सकता हूं, इनकी पूरे NDA की बड़ी भी ज़्यादा सीटें आती, तो 160 से उपर नहीं आ सकती थी सर जैसे कि अजास्माद पार्टी का भी एक संस्द चंदर शिकर अजाद जी चुनके आए हैं उनके आने से समाज को क्या फाइदा मिलेगा? देखिए एक मनोबल तो बढ़ता है समाज का समाज का कोई भी अगर लीडर जो समाज में विचरता है चलता है बात करता है अगर वो पारलिमेंट में पहुंचता है या संसद में इसमें असेंबली में पहुंचता है तो एक मनोबल समाज का बढ़ता तो है उसके बाद दूसर राहुल गंदी जी ने एक ब्यान लोकसभा में दिया जिसमें उन्हें बोला कि बाजपा हिंदुतब नहीं है जिसमें काफी हो अल्ला हो रहा है उस पे आप क्या कहते हैं देखें ये बात आप किसी से छुपी हुई नहीं है RSS, BJP और हिंदुतवादी जितने भी संगठन हैं ये हिंदु शब्द को सिर्फ राजनीती के लिए इस्तिमाल कर रहे हैं और हिंदु शब्द सिर्फ SCST OBC को मुस्लिम से, सिक्स से, क्रिश्चन से लड़ाने के लिए इस् लिए Supreme Court ने भी पिछे कहा था कि Hinduism is a way of life, हालांके Constitution कहता कि हो तो ये धर्म हो सकता है, way of life हो इनी सकता और इसी चीज़ को मोदी जी भी पिछे कह रहे थे कि ये धर्म नहीं है, way of life है तो ये बड़ा confusing सी बात है और Parliament में इसी चीज़ को राहु गांधी जी ने बड़ा जोर करते हैं 2019 में बहुत बड़ी मेज़ार्टी बीजेपी को इसलिए भी मिली थी क्योंकि उन्हों ने 48 हिंदू को परवाया था पुलवाम में इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता इसलिए उसकी कभी इन्वेस्टिएशन नहीं तो यह सारी बातों का समप करके राहूल गांदी ने यह कहा है कि अल्टिमेल्डी हिंदू इनके लिए सिर्फ एक पुलिटिकल स्टन्ट है यह हिंदू है नहीं बात अगर जम्मो किश्मेर की की जाए तो जम्मो और कठूगा में बाजबा दोनों शेटें जीती है इसका क्या कारण बाना जाए देखिए इसमें दो चीजें है पहली बात तो यह है कि रिमोट एरिया काफी है इन सीटों का और पहाड़ी एरिया बहुत ज्यादा है शाम को एलेक्शन पत्म होने के टाइम पे एक डेड़ घंटे में कोई ज्यादा पोलिंग जो है लोगों की निवी लोग अपना वोट डाल चुके थे जिन्हों ने डाला है तो जो वहाँ पे आफिशल्स थे बाहर क्या हुए उन्होंने भाजबा को काफी सारे वोट जो है जाली दलवाएं एक तो हो कारण रहा दूसरा यहां पे जो इनिशल एक टेक अफ करना था कांगर्स को वो नहीं कर पाई और मेरा ऐसा मानना कांगर्स के दोनों कैंडिडेट चोधरी लाल सिंग भी और रमन बला भी इन दोनों कैंडिडेट के बारे में यह शोटी के साथ कह सकता हूँ इन् मूल निवासी बहुजनों के हाका कूक बहुजनों के हिस्सेदारी की कोई बात नहीं की इसलिए भी यह दोनों सिटें कांगर्स हार गई बात अगर बोजन स्वाज बार्टी की की जाए तो उनका ग्राफ लगातार गिरता जा रहा है बोर्ट परसेंटेज भी लगातार गिरता जा रहा है उसकी क्या वज़ा मानी जासा इस लिए वह गुटर ने टेक चुकी आर एसेस के आगे भाजपा के आगे और एक मिश्रा जी उनकी पार्टी में आये थे जिन्नोंने पार्टी को बरबाद करना था उन्होंने बरबाद कर दिया और मैंने देखा अमिद्शा के एक फोन पे ही काफी सारे चेंज़ इस पार मिला है बस्पा को और पूरे भारत में शायद 1.2% मिला है आप तो ये नैशनल पार्टी भी शायद नहीं रहेगी और कोई भी पार्टी जब अपने जो वैक्यूम क्रेट हुआ है बहुजन समाज पार्टी के ग्राफ किरने से क्या अजास समाज पार्टी को इसका फाइदा मिलेगा अग्या था कोई और बहुजन दल आगे आएगा क्योंकि बहुजनों का वैक्यून अब बहुजन ही भरपाएंगे मनुवादी पार्टी नहीं भरपाएंगी कांग्रस बाजपा कम्मिनिस्ट या रिजिनल जो मनुवादी पार्टी है बहुजन अब उनकी तरफ नहीं जाएगा मेरा ऐसा मानना है बहुजन विकल्प ढून बढ़ रही है क्या आपको लगता है कि लोग सबा में कोई सांसद इसके बारे में आवाज उठाएगा मैं उमीद करता हूं कि इस बार काफी सारे सांसद ऐसे गए हैं नई जनरेशन वहां पर आई है जो इस इन चीजों को लेकर आवाज उठाएगी अब जैसे अखिलेश जी इस वर पीडिये का फार्मूला बढ़ता है पिछडा दली तादिवासी कर अलफ संख्यार करके और उनको वोड भी उसके मिले हैं उनकी सीटें भी काफी ज्यादा बढ़ गई है तो मुझे लगता है वो भी उठाएंगे इसके लावा जैसे आप चंदर शेकर जी की बात कर रहे हैं मैं उमीद करता हूं वो भी शाहिद उठाएं जेते हैं अशोक मार वसोत्रा जी जो की पिछले काफी दिनों से मेट को चोक जम्मो में दरने वे बैठे हुगे हैं